तो और भाई लोग कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बढ़िया होंगे एंड दोबारा से आ चुके हैं एक और नए वॉइस ओवर वीडियो के साथ वापस। एंड आज की इस वाली वॉइस ओवर वीडियो में हम बात करने वाले हैं तीन फ़ोन के बारे में जो हमको ट्वेंटी फाइव थाउजेंड के अंदर देखने को मिल जाते हैं। तीनों फ़ोन का कंपैरिजन वीडियो लेके आ चुका हूँ, Realme G T Neo three T, Redmi K fifty I और iQOO Neo six. ये तीनों फ़ोन में बहुत सारे लोग को कन्फ्यूजन रहता है कि हमको कौन सा फ़ोन लेना चाहिए, कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी रहने वाला है, किसमें हमको परफॉर्मेंस अच्छा देखने को मिल जाएगा, PUBG BGMI में नाइन्टी एफ पी एस की गेमिंग और रिकॉर्डिंग वगैरह करके दे देगा, क्या हमको कॉम्पिटिटिव में कौन सा फ़ोन लेना चाहिए, सब कुछ बताऊंगा मैं आज की इस वाले वीडियो में। वीडियो को पूरा एंड तक देखना एंड चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना। हाँ, लेकिन वीडियो पसंद आए तो ही करना। एंड हाँ, एक और बात मेरे को बता दो ये कि भाई कहाँ दिक्कत आ रही है वीडियो बनाने में, कुछ ना कुछ तो दिक्कत आ रही है जिससे आप लोग वीडियो देख नहीं रहे हो, तो मेरे को बता दो कि कहाँ दिक्कत है, मैं उसको सही करने की कोशिश करूँगा एंड और भी इम्प्रूव करता रहूँगा। तो चलिए ज़्यादा फोकस नहीं करते, आज की इस वाले वीडियो को यहीं पर स्टार्ट करते हैं।
तो और भाई लोग कैसे हो आप सब लोग, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग बढ़िया होंगे। एंड दोबारा से आ चुके हैं एक और नए वॉइस ओवर वीडियो के साथ वापस। अभी हम तीनों फ़ोन का कंपैरिजन करने वाले हैं एंड इन तीनों फ़ोन में मैं ज़्यादा डीपली बात नहीं करूंगा स्पेसिफिकेशंस वगैरह के बारे में, हम सीधा लास्ट में जाके बात करेंगे कि कौन सा फ़ोन वैल्यू फॉर मनी है, सब कुछ मैं बता दूंगा आपको। एंड किस फ़ोन में आपको क्या मिलने वाला है एंड किसका डिस्प्ले क्वालिटी अच्छा है, किसका बैटरी अच्छा है, किसका क्या अच्छा है, परफॉर्मेंस किसका अच्छा है, सब कुछ बता रहा हूँ। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना अभी। एंड हाँ, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहले तो हम बात करेंगे तीनों Device के प्रोसेसर के बारे में। Redmi K50i में आपको MediaTek Dimensity eight one double zero का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। Realme GT Neo 3T में आपको स्नैपड्रैगन 870 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है एंड iQOO Neo 6 में भी आपको स्नैप स्नैपड्रैगन 870 का प्रोसेसर देखने को मिल जाता है। फैब्रिकेशन की बात करें तो फाइव नैनोमीटर की बैट फाइव नैनोमीटर पर आपको देखने को मिल जाता है मीडियाटेक वाला, बाकी दोनों सेवन नैनोमीटर के फैब्रिकेशन के साथ आपको देखने को मिल जाते हैं। रैम टाइप की बात करो तो L P D D R five का आपको इसमें सपोर्ट देखने को मिल जाएगा एंड के फिफ्टी आई में। एंड अगर नियो थ्री टी की बात करूँ तो L P D D R four X और नियो सिक्स की बात करूँ तो L P D D R five आपको देखने को मिल जाता है। अगर बात करूँ बूटअप टाइम की तो आपका सबसे ज़्यादा टाइम के फिफ्टी आई में लगने वाला है बूटअप होने में। बाकी दोनों फ़ोन ठीक है, सत्रह अठारह सेकंड में आपको दोनों देखने को मिल जाएंगे, नियो थ्री टी और नियो सिक्स दोनों। अगर मैं बात करूँ इस Device की, इन तीनों डिवाइसेस के डिस्प्ले के बारे में तो के फिफ्टी आई में आपको I P S L C D display देखने को मिल जाती है, जो कि हाँ थोड़ा सा कम लगता है, लेकिन इतना कुछ खास नहीं, लेकिन हाँ ठीक है डिस्प्ले। लेकिन बात करूँ नियो थ्री टी और नियो सिक्स की तो दोनों में आपको एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिल जाती है। स्क्रीन टू बॉडी रेशियो ठीक ठाक है, चलो ये सब बात नहीं करेंगे हम। लेकिन हाँ, स्क्रीन प्रोटेक्शन की बात करूँ अगर मैं तो कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास वी फाइव का आपको दो फ़ोन में प्रोटेक्शन देखने को मिल जाता है, के फिफ्टी आई और नियो थ्री टी में, ले और नियो सिक्स में पता नहीं, लेकिन हाँ कोई तो प्रोटेक्शन है इसमें। अगर मैं बात करूँ इन दिनों की ब्राइटनेस के बारे में, पीक ब्राइटनेस के बारे में, तो के फिफ्टी आई में आपको six nine six fifty nits की पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। नियो थ्री टी में आपको तेरह सौ नीट्स और नियो सिक्स में भी तेरह तेरह सौ नीट्स की आपको पीक ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है। तीनों फ़ोन आपको H D R ten plus के सपोर्ट के साथ आपको देखने को मिल जाता है। अगर बात करो रिफ्रेश रेट के बारे में तो वन फोर्टी फोर हर्ट्स आपको के फिफ्टी आई में रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाती है। बाकी नियो थ्री टी और नियो सिक्स की बात करो तो दोनों में आपको वन ट्वेंटी हर्ट्स का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाता है। और चलो अभी बात करते हैं हम कैमरा के बारे में। तो तीनों फ़ोन में ट्रिपल कैमरा सेटअप आपको देखने को मिल जाता है। ट्रिपल कैमरा सेटअप 64 मेगापिक्सल्स का आपको इसमें फ्रंट मेन कैमरा आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी 8 मेगापिक्सल्स और 2 मेगापिक्सल्स के आपको बाकी लेंसेज आपको देखने को मिल जाता है कैमरा वगैरह के। बात करो अगर फ्रंट कैमरा के बारे में तो आपको तीनों फ़ोन में सिक्सटीन मेगापिक्सल्स का फ्रंट कैमरा देखने को मिल जाता है। अगर बात करूँ बैटरी के बारे में तो बैटरी आपको five thousand eighty M H की बैटरी देखने को मिल जाएगी के फिफ्टी आई में, फाइव थाउजेंड एम एच की नियो थ्री टी में और नियो सिक्स में फोर थाउजेंड सेवन हंड्रेड की एम एच की बैटरी देखने को मिल जाएगी। अभी तीनों फ़ोन मेरे को बहुत बढ़िया लगे। तीनों फ़ोन के बेस वेरिएंट की बात करूँ तो सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B ROM के साथ आपको नियो थ्री टी और के फिफ्टी आई देखने को मिल जाएंगे। लेकिन नियो सिक्स की बात करूँ तो वो आपको eight G B one twenty eight G B ROM के साथ आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि थोड़ा ज़्यादा हो जाता है। इसका प्राइस इसी वजह से थोड़ा सा ज़्यादा रखा गया है बेस वेरिएंट की बात की जाए तो। अभी मैं बात करूँ तीनों फ़ोन में से क्या बढ़िया चीज़ें क्या नहीं है, तो सबसे पहले हम प्रोसेसर में बात करेंगे किसका प्रोसेसर सबसे बेस्ट है। तो देखो परफॉर्मेंस की बात करूँ ना प्रोसेसर के हिसाब से, तो सबसे ज़्यादा बेस्ट परफॉर्मेंस आपको के फिफ्टी आई में देखने को मिल जाएगी, जिसमें आपको है ना ज़्यादा फ्रेम ड्रॉप भी देखने को नहीं मिलेंगे एंड कुछ भी ऐसी ज़्यादा बड़ी दिक्कत आने वाली नहीं है। क्यों? क्योंकि इसका प्रोसेसर एक तो अच्छा है, दूसरा ये कि ये ज़्यादा हीट नहीं करता है, बाकी डिवाइसेस के मुकाबले ज़्यादा हीट नहीं करता है, जबकि नियो थ्री बहुत ज़्यादा, नियो थ्री टी बहुत ज़्यादा हीट करता है एंड नियो सिक्स थोड़ा सा हीट करता है, उससे कम लेकिन करता है। लेकिन सबसे कम हीट है ना Redmi K50i ही करेगा आपका। तो और परफॉर्मेंस भी के फिफ्टी आई की दोनों फ़ोन्स में से थोड़ी सी ज़्यादा देखने को मिल जाती है। बाकी अगर आपको रेडमी में विश्वास नहीं है तो आप बाकी फ़ोन्स भी देख सकते हो, रियलमी या आईकू, जिस पे भी आपको विश्वास हो रहा हो। कैमरा वगैरह तीनों में अच्छे हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा बढ़िया कैमरा आपको नियो सिक्स में देखने को मिल जाता है। डिस्प्ले क्वालिटी, डिस्प्ले क्वालिटी की बात करूँ ना तो आपको है ना सबसे बढ़िया डिस्प्ले तो देखो नियो थ्री टी और नियो सिक्स, इन दोनों में आपको बराबर की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है, दोनों बड़ा डिस्प्ले क्योंकि एमोलेड डिस्प्ले है इसलिए। लेकिन है ना Xiaomi Redmi K50i में आपको I P S L C D display देखने को मिल जाती है, तो उसमें थोड़ा सा दिक्कत होगा, इसकी ब्राइटनेस भी मतलब पीक ब्राइटनेस वाला भी सिस्टम थोड़ा सा कम है, तो उसकी वजह से भी थोड़ी दिक्कत होने वाली है आपको। तो आपको अगर आप है ना सनलाइट वगैरह में देखोगे तो आपको उसमें देखने में थोड़ी दिक्कत होगी, लेकिन अगर सिर्फ आपको परफॉर्मेंस से मतलब है ना तो फिर कोई दिक्कत नहीं होने वाली है आपको, क्योंकि घर में बैठे बैठे गेम ही तो खेलना है। वन फोर्टी फोर हर्ट्स का रिफ्रेश रेट भी तो आता है के फिफ्टी आई में। अभी तक मैंने जो बात की वो के फिफ्टी आई में सबसे बेस्ट लगी, लेकिन हाँ कैमरा वगैरह बाकी फ़ोन का अच्छा है और के फिफ्टी आई में परफॉर्मेंस के हिसाब से मेरे को है ना के फिफ्टी आई सबसे बेस्ट लगता है। तो अगर मैं आपकी जगह होता ना तो मैं के फिफ्टी आई ही लेता, क्योंकि अगर तीनों डिवाइसेस की मैं प्राइस की बात करूँ ना तो के फिफ्टी आपको ट्वेंटी फोर थाउजेंड के लगभग आपको देखने को मिल जाता है। बाकी नियो थ्री टी आपको ट्वेंटी एट थाउजेंड का एंड नियो सिक्स आपको थर्टी थाउजेंड का देखने को मिल जाता है। तीनों फ़ोन की प्राइस, अमेजोन की प्राइस की बात कर रहा हूँ, फ्लिपकार्ट वगैरह पे पता नहीं मेरे को इतना ज़्यादा मैं देख नहीं रहा, लेकिन हाँ अगर उस पर अगर आप देखोगे ना तो आपको डिस्काउंट वगैरह मिलेंगे। के फिफ्टी आपको लगभग बीस हज़ार में अभी देखने को मिल रहा था, लगभग बीस या इक्कीस हज़ार के आसपास देखने को मिल रहा था K fifty I. K fifty I लो मेरे हिसाब से तो, क्योंकि बहुत ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी है। अगर रेडमी पर विश्वास नहीं तो रियलमी या फिर आईकू। अगर आपको ऐसा है कि के फिफ्टी आई मेरे को नहीं लेना है तो फिर आईकू नियो सिक्स लो, क्योंकि दूसरा क्या है पता है, realme G T neo three T में है ना बहुत ज़्यादा हीट का इश्यू आ रहा है। अभी आप किसी भी नियो थ्री टी के यूज़र से जाके पूछ सकते हो। चलिए अब ज़्यादा फोकस नहीं करते, आज के इस वीडियो को यहीं पे ख़त्म करते हैं। टाटा बाय बाय। अगर कुछ भी दिक्कत हो तो कमेंट में बता देना।